नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। मैं हूं Neeraj Kumar और आप सभी को आज अपडेट देने जा रहा हूं जो टेंथ पास हुए हैं उनके लिए। जो स्टूडेंट टेंथ पास हुए हैं इस बार, स्पेशली गर्ल्स के लिए मैं बता दूं, जो अपडेट है आज वो गर्ल्स के लिए है। ये जो Ursuline Inter College Ranchi आपको दिख रहा होगा, मैं इसके बारे में अपडेट आपको देने जा रहा हूँ। तो आपको ये मैं मोबाइल व्यू दे रहा हूँ क्योंकि मोबाइल व्यू में आपको ज़्यादा बेनिफिट पड़ेगा, आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा। उसके लिए क्या कीजिए, जैसे खोलते हैं क्रोम ब्राउज़र में, यहाँ पे देखिए डॉट होगा, डेस्कटॉप साइट होगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा, आपका पूरा जो डेस्कटॉप व्यू है वो आपको दिखने लगेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए आप Ursuline का आप फॉर्म निकल चुका है, फॉर्म आप सबमिट कर सकते हैं। उसके लिए पूरा प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ, क्या क्या कोर्सेस होती है, क्या पूरा डिटेल है, पूरे अंत तक आप वीडियो पे बने रहेंगे। और पहली बार आए हैं मेरे चैनल पे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे, बगल में बेल आइकन है उसे भी बजा लेंगे। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, Ursuline public school, Ursuline inter college Ranchi में क्या खासियत है। और ये जो आपका चल रहा है, आपको बता दें डॉक्टर कामिल बोल के किसी पाथ में है, पुरुलिया रोड में। ये आपका मेन रोड से जस्ट सटा हुआ है और बहुत ही टॉप ग्रेड का कॉलेज है। ये लड़कियों के लिए खास है और एडमिशन फॉर्म जो है इसका निकल चुका है। टेंथ पास जो आप किए हैं, देखिए एडमिशन पहले नोटिस में हम लोग आते हैं। जैसे यहाँ एडमिशन नोटिस में आप क्लिक कीजिएगा, आपको यहाँ पर पूरा डिटेल उसका दिखेगा कि क्या डिटेल आपको इसके रिगार्डिंग दिया गया है। एडमिशन जो अभी है, थोड़ा सा वेट करेंगे, जैसे ही खुलेगा तुरंत आपको हड़बड़ाना नहीं है, बकाना नहीं है। तो ये देखिए नामांकन के लिए जो है सूचना जारी हो चुका है सत्र 2022 से लेकर के 24 तक का। छब इक्कीस तारीख को ये निकाला गया है डेटेड, ठीक है। और इसमें जो है प्रकाशन आपको बता दें 22 तारीख से फॉर्म वितरण चालू है, 22 जून से। आपका वेबसाइट जो है, वेबसाइट है वो है W W W dot U I C R Ranchi dot com. इस पर जा कर के आप फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। और दो तारीख तक आपको अंतिम डेट है जो आपको फॉर्म जमा करना है। फॉर्म आपका ये ऑफलाइन मोड पर आपको मिल रहा है, ऑफलाइन मोड पर, ऑनलाइन मोड पर भी आप इसके डाउनलोड करके फॉर्म को फिलअप करके, अभी मैं बताऊंगा कैसे फॉर्म फिलअप करना है। फिलअप करके 10 बजे से लेकर के 3 बजे, दोपहर 3 बजे तक आप कॉलेज के काउंटर में जा कर के जमा कर सकते हैं। फॉर्म का शुल्क जो है वो तीन सौ रुपये है। तो ये जो आपका है पहला सूची जो है, मतलब कि जो एडमिशन का पहला लिस्ट निकलेगा वो सात सात को निकलेगा, सात जुलाई को निकलेगा सुबह दस बजे। और उसमें जो इच्छुक होंगे जिनका नाम आएगा आठ से लेकर के सत्रह जुलाई तक में अपना नामांकन करा सकेंगे। वहीं नामांकन कराने का समय जो है वो साढ़े नौ बजे से चार बजे तक का रहेगा, शाम चार बजे तक का। और जितने भी नामांकन प्रकाशन होगा उसमें सूचना जो है उसको अच्छे से पढ़ेंगे। और यहाँ जो है आपका नामांकन सूची में जो है सी बी एस ई और आई सी आई सी एस ई के रिजल्ट निकलने के बाद ही प्रकाशित की जाएगी। मतलब सी बी एस ई का जो रिजल्ट निकलेगा उसके बाद में ही आपका नामांकन का जो लिस्ट है वो आपका जारी किया जाएगा। तो उसके बाद बता दें फॉर्म आपका जो है सीबीएसई और आईसीएसई का जो है परीक्षा लंबित होने के कारण आपका जो फॉर्म ले सकेंगे, ठीक है। एडमिशन की प्रक्रिया रिजल्ट के बाद में भी आपका निकलने के बाद शुरू की जाएगी आई सी सी बी एस ई और आई सी एस ई बोर्ड के लिए। उसके बाद में आपको बता दें, नए क्लास की आरंभ की तिथि जो है नामांकन के बाद घोषित की जाए, दिन ही मतलब कि घोषित की जाएगी कि आपका कब से चलेगा। चलिए आते हैं इसमें आपका क्या क्या है। Ursuline Inter College आपका इसमें नामकुम में जो है JAC I C S E, C B S E and other board के लिए सीधा नामांकन है, तो उसमें आपको क्या करना है, विज्ञान, इसमें आपको क्या क्या आपका स्ट्रीम मिल रहा है, उसके लिए मिल रहा है Science स्ट्रीम है, सेवेंटी परसेंट आपका प्राप्त होनी चाहिए। Science विषय गणित और Science में सेवेंटी परसेंट उपरांत होना चाहिए, उसमें आपको प्राथमिकता मिलेगी। वहीं जो Arts स्ट्रीम है उसमें कम से कम सेकेंड डिवीज़न होना चाहिए। तीन सौ रुपये इसके लिए फॉर्म है, दस बजे से लेकर के तीन बजे तक आपका फॉर्म का आप सबमिट कर सकते हैं। और इसमें बता दें छात्रावास, जिसे आप लोग बोलते हैं कि हॉस्टल फैसिलिटी, इसी कैंपस के अंदर छात्राओं के लिए बड़ा सुविधा सुविधा छात्रा सुविधा अनुसार वहाँ पे छात्रावास है। हॉस्टल में इच्छुक जो भी रहना चाहेंगे वो ऑफिस से जानकारी ले सकते हैं। इसके लिए बताया गया है जुलाई में, जुलाई के दूसरे या तीसरे सप्ताह से तिथि इसका घोषणी घोषणा कर दी जाएगी। ये आपका सारा डिटेल है, डिटेल को आप पढ़ सकते हैं अगर किसी तरह का दिक्कत होती है। अब आते हैं कि आपका मतलब कि फॉर्म का डिटेल में, फॉर्म का डिटेल में क्या दिखाया गया है। तो फॉर्म जो है एडमिशन फॉर्म जैसे आपको डाउनलोड करना है, एडमिशन लेना है तो एडमिशन फॉर्म 2022 में आपको क्लिक करना है। यहाँ डाउनलोड होगा आपका एडमिशन फॉर्म। डाउनलोड करके आप देखिए क्या क्या आपको इसमें डिटेल मांगा है। अपना नाम भरिए, यहाँ पर अपना फ़ोटो को अटेस्ट करेंगे, कलर फ़ोटो फोटोग्राफ आपको स्टेट करना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना नाम, फादर नेम, फादर का नाम और ऑक्यूपेशन, मदर का नाम, occupation, date of birth, mother कौन सा लैंग्वेज बोलती है, मदर टंग जो है, नेशनलिटी इंडियन में होगा, रिलीजन में आपका कौन सा आता है उसे आप भरेंगे, कैटेगरी कौन सा आता है आपका, कैटेगरी भी भरिएगा। उसके बाद में कौन सा कौन सा सब्जेक्ट यहाँ पर आपको लेना है, Science लेना है तो यहाँ पर ऑफर किया जा रहा है इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और ऑप्शनल जो है। वहीं आपको बता दें Arts के लिए कंपलसरी इंग्लिश और हिंदी है। वहीं Commerce के लिए कंपलसरी इंग्लिश, अकाउंटेंसी और बिजनेस स्टडीज़ है। और इसमें से आपको है कि एनी टू ऑप्शनल में जो है दो आपको चूज करना है। Science लेते हैं तो math, biology, economics, computer science जो भी एक लेन दो लेना है उसमें आप क्लिक कीजिएगा, टिक कर दीजिएगा। वहीं आपको बता दें Arts लेने हैं तो Arts के लिए आपका history, geography, home science, political science, economics, इसमें से तीन आपको सेलेक्ट करना है। तीन जो भी लेना है ले सकते हैं। और जिन्होंने Arts लिया है, Commerce लिया है, Commerce के लिए आपका दो है, उसके लिए उसके लिए दो सेलेक्ट करना है आपको।
कॉमर्शियल अर्थमेटिक है, इंटरप्रेन्योरशिप है, कंप्यूटर Science दोनों साथ में है और इकोनॉमिक्स है। दोनों तीनों में से आपको दो सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको ये फॉर्म को और फिर से पूरा डिटेल फिलअप करना है, एड्रेस वगैरह है, अंडरटेकिंग में आपका फिर यहाँ पे साइन आपका होगा। उसके बाद में इसे आप सबमिट करेंगे कॉलेज के काउंटर पे, उसके साथ में तीन सौ रुपया भी जमा करना होगा। बस ये प्रोसेस है आपका फॉर्म अप्लाई करने का। फॉर्म अप्लाई कीजिए, उसके बाद में भी दिक्कत होती है तो आप अगर और भी अपडेट चाहते हैं तो आप वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर बजा लीजिए ताकि आपको हर अपडेट अपडेट मिले। और दिक्कत होती है कमेंट करके बताइए, नीचे में मेरा नंबर भी दिया हुआ है, अगर किसी तरह का समस्या होती है आप संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सअप कीजिएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।